हलो दोस्तों स्वागत है आपका इपर फिर से कमा लेकर्ट में कोच में आई आज फिर से कुछ नया सीखते हैं गुड मॉर्निंग एवरिवन आज मैं आपको एसस्ट का चैप्टर फिफ्टीन फोर डिरेक्शन जैसे कि नाम से समझ आ रहा आपको कि डिरेक्शन के बारे मैं बताने चार जा रही हूं देखें भी मूव अराउंड आप जानते हैं हम घूमते हैं है ना हम सीडियों से उपर भी जाते हैं और नीचे भी आते हैं हम बाएं और दाएं भी जा सकते हैं है ना जैसे भी गो अप the stairs and come down the stairs उपर नीचे जाते हैं भी में गो left or right हम left or right भी जाते हैं तो the words up, down, left and right are direction जो ये words आए हैं up, down, left and right ये सारी यमरी direction कहलाती है in the morning if you face the rising sun you are actually facing the east direction अब सुबा क्या होता है जैसे हम उठते हैं अगर हमारे सामने उकता हो सूरज है हमारे face की तरफ तो वो हमारी कौन से direction कहलाएगी हमारी east कहलाएगी वो जिस side से जिस direction से sun rise होता है वो हमारी east होती है behind you is the west और उसके just back वाली जो position होती है जो जो direction होती है वो हमारी west कहलाती है toward your left is the north and the south lies to your right और हमारे left में north होता है और south में right होता है ओके east, west, north and south are the four major direction east, west, north, south पूरा पश्य मुतर दक्षिन यह हमारी चार major direction है जो की compulsory direction है यह हमारी चार direction होती होती है the rising sun help us to easily find direction उपता हुआ सूरज हमें बहुत ही हमें आसानी रहती है उसको देखते में हम उसको आसानी से हम बता सकते हैं कि कौन सी direction में हम खड़े हैं या कौन सी direction है it always rises from the east यह हमेशा सूरज जो है east से ही निकलता है the sun also sets in the west और हमेशा जो set होता है या चिपता है वो west में ही चिपता है look at the very simple map on the next page देखी एक simple map दिखाते हैं आपको जो की next page पर है this is a map of India यह हमारे map किसका है इंडिया का है try and spot a few states and tell their direction इसमें क्या है आपको कोशिच करनी है और few states और उनकी direction बतानी है जैसे कि दिख रहा है आपको यह fill है देखिए यह उपर वाला जो portion होता है यह आपका north होता है इदर आपका west होता है इदर यह south है और यह east है ओके यह पूरा fill है देख लीजे इस map को आप इसी तरह से आपको यह map fill करना है ओके thank you